वेल्कम टू टेक बल्क इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि क्या होती है SFP कैसे करती है ये काम और क्यू पढ़ती है हमें इसकी जरुवत वीडियो अच्छे लगे तो लाइक और शेयर तो कीजेगाई साथी साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिजेगा सो देखते रहे ये टेक बल्क SFP का मतलब है Small Form Factor Plugable Module यह एक तरह का ट्रांसीवर है जो स्विच के SFP पोर्ट में लगता है यह डेटा कम्यूकेशन और टेली कम्यूकेशन दोनों में ही काम आता है यह गीगाबीट इथरनेट और फाइबर केबिल्स पर वर्क करता है SFP मोड्यूल को GBIC यानि गीगाबीट इंटरफेस कनवर्टर से रिप्लेस कर दिया गया है SFP मोड्यूल बहुत ही छोटे साइच का होता है इसलिए इसे मिनी GBIC भी कहते हैं SFP मोड्यूल की हाईयर बेंडविथ होती है साथी साथ यह लोंग डिस्टेंस और शोर्ड डिस्टेंस डेटा ट्रेवल करने के लिए डिजाइन किया गया है इनकी स्पीड 1 GIG से 400 GIG तक हो सकती है और यह डिपेंड करता है SFP मोड्यूल के टाइप पर इन मोड्यूल में मल्टी मोड फाइबर और सिंगल मोड फाइबर यूद होती है जो की डूपलेक्स और सिंपलेक्स दोनों हो सकती है SFP Electrical Signal को Optical Signal में Convert करती है और Optical Signal को Electrical Signals में Convert करती है SFP मोड्यूल को Hot Swapable मोड्यूल भी कहा जाता है क्योंकि इन्हें हम पनी requirement के हिसाब से अपग्रेट कर सकते हैं साथी साथ यह बहुत ज़्यादे गरम हो जाते हैं SFP मोड्यूल का यूज हम Network Switches और OLT में करते हैं SFP मोड्यूल की एक ID होती है और साथी साथ यह Network Switches की information भी अपने अंदर store कर लेती हैं SFP मोड्यूल के कई Upgraded version भी market में available हैं Like SFP, SFP Plus, QSFP Plus और QSFP28 SFP मोड्यूल हमें 1 GIG से 4 GIG तक data rate प्रोवाइट कराती है SFP Plus मोड्यूल हमें 10 GIG से 16 GIG तक data rate प्रोवाइट कराती है QSFP Plus मोड्यूल हमें 25 GIG से 40 GIG तक data rate प्रोवाइट कराती है QSFP28 मोड्यूल हमें 80 GIG से 100 GIG तक data rate प्रोवाइट कराती है अब बात करते हैं इनके standards की तो सबसे पहले आता है 1000 Base TX तो 1000 का मतलब है 1GBPS, Base का मतलब है Baseband और TX का मतलब है Thik Ethernet और X represent करता है Distance को यानि 1000 Base TX Transceiver Ethernet केबिल पर वर्क करता है और इसकी रेंज 100 मीटर तक होती है अगला Standard है 1000 Base SX S का मतलब है Short Range यह Transceiver Multimode Duplex Fiber यूज करता है और इसकी रेंज 550 मीटर तक होती है अगला Standard है 1000 Base LX L represent करता है Long Range को यह Single Mode Duplex Fiber यूज करती है और इसकी रेंज 10 किलो मीटर तक हो सकती है अगला Standard है 1000 Base EX यह Single Mode Duplex Fiber यूज करता है और इसकी रेंज 40 किलो मीटर तक होती है उसके बाद आता है 1000 Base ZX यह single mode duplex fiber यूज़ करता है और इसकी range 80 km तक होती है अगला standard है 1000 base BIDI BIDI का मतलब है bi-directional यह simplex single mode fiber यूज़ करता है अगला standard है 1000 base LH यह duplex single mode fiber यूज़ करता है और इसकी range 100 km से 120 km तक हो सकती है Thanks for listening